ग्यारह महीने का समय लगा मुझे अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने का, और, और वो उस लास्ट पंच की प्रैक्टिस करता था, और उस प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस के फार्मूले ने, जिसको हम आसानी से एक आने में पार कर सकते हैं, उसमें जीवन का इतना बड़ा समय इन्वॉल्व करने की क्या जरूरत है। अब गुस्से को कहीं ना कहीं तो आदमी निकालता है, कहता है अगर आपका अगर मूड अपसेट है तो वो गुस्सा कहीं ना कहीं निकलेगा। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Mettas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करने से पहले ना मेरा आप लोगों से दो प्रश्न हैं, और यदि इन दोनों प्रश्नों के जवाब आप चाहते हैं तो अंत तक मेरे साथ इस वीडियो पर बने रहिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, do you know how top leaders build their company? दुनिया के जो सफल लीडर हैं, महान लीडर हैं, उन्होंने अपनी कंपनी को कैसे बिल्ड किया? एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को एक लार्ज स्केल इंडस्ट्री में कैसे कन्वर्ट किया? एक छोटे से व्यापार को एक कॉर्पोरेट कंपनी के कल्चर के रूप में कैसे डेवलप किया? यदि आप नहीं जानते तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं वो सारे गुण और वो तरीके जिनसे आप भी ऐसा कर सकते हैं। And how they improve their skills. कहते हैं ना, हर व्यक्ति जन्म से ही कुछ काबिलियत लेके पैदा होता है, लेकिन हर काबिलियत जन्म से आपके अंदर होगी ऐसा हो ही नहीं सकता। तो होता क्या है कि लोग ज़रूरत के हिसाब से अपनी काबिलियतों में इजाफा करते हैं, मतलब चीज़ों को सीखते हैं, समझते हैं, लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं और प्रॉब्लम आती है तो उसको सॉल्व करते हैं। लेकिन किसी भी स्किल को सीखने के लिए ना तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। नंबर वन, will, इच्छा शक्ति, कि क्या आपके अंदर वो चीज़ सीखने की इच्छा शक्ति है? आप वो चीज़ दिल से सीखना चाहते हैं? अगर सीखना चाहते हैं तो इस कायनात में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको वो चीज़ सीखने से रोक ले। दूसरी चीज़ है स्किल। अगर आपके पास मजबूत इच्छा शक्ति है तो किसी भी स्किल्स को सीखने के लिए आपके पास अपार संभावनाएं हैं। इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के इस युग में लोग इंटरनेट पर सब कुछ सीख सकते हैं। Elon musk ने कहा था ना कि भाई अगर आपको आगे अध्ययन करना है, पढ़ाई करनी है, तो इंटरनेट से बढ़िया कोई ट्यूटर नहीं है, कोई कोच नहीं है, है ना। और तीसरी चीज़ है स्ट्रेटेजी। लोग मजबूत इच्छा शक्ति बनाते हैं, चीज़ों को सीखते हैं, जब इंप्लीमेंट करते हैं तो प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए अपनी स्ट्रेटेजी में निरंतर परिवर्तन करते हैं। और जो लोग अपनी स्ट्रेटेजी में परिवर्तन करते रहते हैं उनके हाथ में वो फार्मूला जरूर लगता है जिससे वो सफलता हासिल करते हैं। आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं। उससे पहले एक वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। फ्रेंड्स, मैं ना अक्सर अपनी वीडियोस में कोर्सेज ऑफर नहीं करता कि भाई मेरा ये कोर्स है ये खरीद लो, मेरा ये कोर्स है ये खरीद लो, मेरा ये सेमिनार है इसमें रजिस्टर कर लो, मेरा ये सेमिनार पेड है इसकी टिकट खरीद लो। ये सारे काम मैं नहीं करता क्योंकि मेरा ये कोर प्रोफेशन या कोर बिजनेस ही नहीं है। मेरे लिए मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन के मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करते हैं। पूरे इंडिया में मेरे फ्रेंचाइजी शोरूम्स हैं। बहुत सारे कंपनीज के सीईओज एंड डायरेक्टर्स मेरी कंपनी में रिक्वेस्ट करते हैं कि सर आपकी कंपनी के जो सीईओ हैं वो एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, बिजनेस कोच भी हैं, हम उनसे बिजनेस कोचिंग लेना चाहते हैं। तो ऑन रिक्वेस्ट मैं लोगों को बिजनेस कोचिंग प्रोवाइड करता हूं। कभी एडवर्टाइज नहीं करता कि मेरा एक कोर्स आप खरीद लीजिए।
तो जिन लोगों को मैं कोर्स ऑफर करता हूं ना, वो वो लोग होते हैं जो मेरी कंपनी की ग्रोथ को जानते हैं, मेरे एक्सपेंशन को जानते हैं, एक स्मॉल स्केल बिजनेस से लार्ज स्केल इंडस्ट्री तक पहुंचने के सफर को जानते हैं और वो चीज़ें सीखना चाहते हैं। तो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। मैं one lakh fifty thousand rupee charge करता हूं बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी का कोर्स, स्ट्रेटेजी और अपना एक्सपीरियंस उनके साथ शेयर करने का। लेकिन मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, जिसके लिए मैं कई बार ऐसा सोचता था कि भाई ये जो मेरा वैल्यूएबल और एक्सपेंसिव कोर्स है वो कैसे मैं आम जनता तक ले जा पाऊँ ताकि वो भी अपने आप को डेवलप करके एक अच्छी कंपनी का एस्टेब्लिशमेंट कर सके। मैं जरिया सोच ही रहा था, तभी ग्राफी बाय अनअकैडमी का हमें कॉल आया कि सर हम ये चाहते हैं कि आपका जो बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी जो एक एक्सपेंसिव कोर्स है उन लोगों के लिए जो बड़े विजनरी हैं, जो फाइनेंशियली आपको पे कर सकते हैं, वो कोर्स हम मासेस तक ले जाना चाहते हैं। तो उनका रिक्वेस्ट मुझे समझ में भी आया और उन्होंने हमसे हमारे साथ टाई अप किया और वो कोर्स जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड में मैं लोगों को ऑफर करता हूँ, उनकी रिक्वेस्ट पर कि मुझे ये कोर्स करना है। कभी मैं एडवर्टाइज करके कोर्स नहीं चलाता, बैच नहीं चलाता आपने। उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट किया और इस पूरे के पूरे कोर्स को जिसकी फीस वन लाख रुपी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड होती है, उसको एट थाउजेंड रुपी में हमने ग्राफी बाय अनअकैडमी के साथ टाई अप करके उनको ऑफर कर दिया। लेकिन मैंने कहा कि भाई वो अगर मेरी कंपनी की ग्रोथ स्ट्रेटेजी को सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं ना, तो मैं चाहता हूं कि ये भी फी इनके लिए हो सकता है ज़्यादा हो। आप मेरी तरफ से एक स्पेशल Discount कीजिए, उसका कोड है M E T T A S. मेरी कंपनी का ब्रांड नेम है मेटास। अगर वो मेटास का Coupon Code यूज़ करते हैं तो इसमें आप उनको 50% Discount दीजिए, मतलब सिर्फ फोर थाउजेंड रुपी में वो कोर्स जिसकी वैल्यू वन लाख फिफ्टी थाउजेंड होती है और जो मैं पब्लिक को पब्लिकली एडवर्टाइज करके ऑफर नहीं करता, वो कोर्स आप उनको अवेलेबल कराइए। ये टाई अप हमने किया, उसके बाद अनअकैडमी के पास ये कोर्स हमारा एक्सक्लूसिवली पहुंचा और ये कोर्स इसके अलावा और कहीं अवेलेबल नहीं है। या तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड पे करके मेरे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, या आप अनअकैडमी से वो कोर्स सीधा बाय कर सकते हैं, जिसकी सारी की सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाने वाली है। तो चलिए बात करते हैं वीडियो के आगे के कंटेंट को। सबसे पहले make a goal and walk in right direction. Problem क्या है कि हम अपने लक्ष्य तो बना लेते हैं, लेकिन लक्ष्यों को बनाने के बाद भी हमारी डायरेक्शन राइट नहीं होती। इसको एक कहानी से कोरिलेट करके मैं आपको बताता हूं। स्वामी विवेकानंद जी का तो आपने नाम सुना ही है, बहुत बड़े दार्शनिक है, हमारे देश का नाम पूरे विश्व में उन्होंने प्रचलित किया। तो स्वामी विवेकानंद जी एक बार नदी पार करने के लिए एक नदी के किनारे खड़े हुए थे। वहीं एक संत आए, उन्होंने कहा अरे स्वामी जी आप नदी पार करना चाहते हैं तो आप पानी पर चल के क्यों नहीं जाते? तो स्वामी विवेकानंद जी चुपचाप खड़े रहे। वो जो संत थे उन्होंने पानी पर वॉक किया और थोड़ी दूर जाने के बाद वापस आ गए और स्वामी जी से कहा देखा मैं पानी पर चल सकता हूं, मैंने ये काबिलियत हासिल की है, मैंने सिद्धियां की हैं, मैंने इतना घोर तपस्या की है कि मैं पानी पर चल सकता हूँ। स्वामी जी चुपचाप खड़े रहते हैं। तभी नाव वहां पर आती है। स्वामी जी उससे रिक्वेस्ट करते हैं कि महात्मा जी, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे साथ नाव में बैठकर चलें। हालांकि आप पानी पर चल के जा सकते हैं, पर फिर भी आप मेरे साथ नाव में चलें। स्वामी जी उन संत के साथ नाव में बैठते हैं और पार कर लेते हैं नदी। और नदी पार करने के बाद स्वामी जी अपनी जेब से पैसे निकालते हैं और दो आने उस नाविक को दे देते हैं जिसने उन्होंने नदी पार कराई। उस संत ने बीच में रास्ते में कहानी एक सुनाई कि स्वामी जी, मैंने घोर तपस्या की, मैंने सब कुछ किया, आप इतने बड़े दार्शनिक हैं, इतने बड़े महान व्यक्ति हैं, उसके बाद भी आप पानी पर नहीं चल पाते। स्वामी जी ने उन महात्मा जी से विनम्रता से कहा कि महात्मा जी, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं। आपने अपने जीवन का सारा अनुभव, सारा ज्ञान, सारी तपस्या उस चीज पर लगा दी जिसको आप एक आने में प्राप्त कर सकते थे। अरे नदी पार करना जिसको हम आसानी से एक आने में पार कर सकते हैं, उसमें जीवन का इतना बड़ा समय इन्वॉल्व करने की क्या जरूरत है। यहां पर इंपॉर्टेंट लर्निंग क्या है कि फ्रेंड्स, हम में से बहुत सारे लोग ना उन स्किल्स को सीखने पर मेहनत करते हैं जिन स्किल्स के एक्सपर्ट बहुत नॉमिनल चार्जेस में हायर किए जा सकते हैं, सैलरी पर हायर किए जा सकते हैं। जैसे कोई लोग वो अकाउंट सीखने में लगे हुए हैं, अरे एक अकाउंटेंट पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार सैलरी पर हायर हो जाता है। डिजिटल मार्केटिंग सीखने में लगे हुए हैं, एक डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार में हायर हो जाता है। आपको सीखना क्या है? अगर आपके लक्ष्य बड़े हैं, आप अपने लक्ष्यों को हासिल करना चाहते हैं, तो ये digital marketing, accounting, staffing, HR का कोर्स, ये सारे करना कोई ज़रूरी नहीं है। ज़रूरत है बिजनेस की ग्रोथ स्ट्रेटेजी को समझने की। अगर आप ग्रोथ की स्ट्रेटेजी को समझ पाएंगे तभी आप अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर पाएंगे। ज़रूरत है एक टीम को डेवलप करने की। तो स्वामी विवेकानंद जी की बात से जो बात समझ में आती है, make a team of qualified people. हर योग्यता, हर काबिलियत के एक्सपर्ट लोग अपनी टीम में हायर करो। और जब आप अनुभवी लोगों को अपनी टीम में हायर करेंगे तो वह अपना अनुभव आपको देंगे और उस अनुभव के माध्यम से आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे। ऐसा ना हो कि आप छोटी-छोटी बहुत सारी चीज़ें सीखना शुरू कर दें। कभी डिजिटल मार्केटिंग सीख रहे हैं, कभी एचआर management सीख रहे हैं, कभी सेल्स स्ट्रेटेजी सीख रहे हैं, कभी कुछ सीख रहे हैं, कभी कुछ सीख रहे हैं। सारे एक्सपर्ट्स जो जिस विषय में एक्सपर्ट है उसको हायर करें। उसके बाद improve your leadership skills. Important ये नहीं है कि आपने लोगों को हायर कर लिया, इंपॉर्टेंट ये है कि वो लोग आपकी टीम में आने के बाद आपके लक्ष्यों के हिसाब से काम करें। इसका मतलब आपको अपनी लीडरशिप स्किल्स को डेवलप करना होगा, ना कि केवल और केवल छोटे-छोटे जगह पर अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने की। पानी पर चलकर सीखना आपको कोई फायदेमंद बात नहीं है। एक आने में एक काम किया जा सकता है, वो स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था। जरूरत है तो देश के लिए क्या काम कर सकते हैं, समाज के लिए क्या काम कर सकते हैं, कंपनी के बड़े आकार को कैसे बना सकते हैं, ये चीजें सीखनी चाहिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है कि जब आप जो भी काम करें ना, आप ये सोचें कि इस काम में मुझे किंग बनना है, और उस समय ऐसे परफॉर्म करें, ऐसे एक्ट करें कि जैसे आप किंग हैं। कहते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या कहता है, जैसा आप बनना चाहते हैं, जैसा आप लक्ष्य हासिल करना चाहते हैं, जैसा आप दिखना चाहते हैं, अपने आप को वैसा विजुलाइज करें। ये बात मैं एक कहानी के माध्यम से आपको बताता हूं। Joy Lewis, a brown American, ये व्यक्ति जॉय लुइस बचपन से ही ना अमेरिका में ब्राउन था, तो उसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर, बहुत ज़्यादा कमेंट्स सहन करने पड़ते थे। Hey you brown man, hey you brown man, hey you can't do anything, है ना। तो वो ब्राउन होने के बाद ना बड़ा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता था, उसको गुस्सा आता था। अब गुस्से को कहीं ना कहीं तो आदमी निकालता है, कहता अगर आपका अगर मूड अपसेट है तो वो गुस्सा कहीं ना कहीं निकलेगा। तो अपनी फ्रस्ट्रेशन को निकालने के लिए पंचिंग बैग का इस्तेमाल करता था। वो पंचिंग बैग पर लगातार पंच मारता था जब तक जब तक उसका फ्रस्ट्रेशन ठंडा ना हो जाए, जब तक वो गिरकर बेहोश ना हो जाए, और लगातार प्रैक्टिस करता रहता था और सारा फ्रस्ट्रेशन पंचिंग बैग पे निकालता था। एक दिन उसने एक बोर्ड देखा, वहां होर्डिंग लगा हुआ था कि भाई यहां पर एक जूनियर्स की बॉक्सिंग चैंपियनशिप हो रही है। फ्रस्ट्रेशन की तो बात थी, वो देखने के लिए वहां चला गया और देखते देखते वहां पर दो यंगस्टर्स फाइट कर रहे थे। फाइट करने के बाद जो जीता वो अमेरिकन था, वाइट अमेरिकन। तो बोला अमेरिकन कैन विन एवरीथिंग। तो उस ब्राउन को, ब्राउन बच्चे को, जॉय लुइस को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा hey I can fight with you. वो रिंग में जाता है और लगातार पंच मारता है और सारा फ्रस्ट्रेशन जो पंचिंग बैग पर निकालता था वो सारा का सारा फ्रस्ट्रेशन उस व्यक्ति पर निकालता है और वो जीत जाता है। और उस दिन उसको समझ में आता है कि yes, this is the right place where I can prove my ability. और उसने एक statement the, when I am in the ring I am the king, when I am in the ring I am the king, when I am in the ring I am the king. और ये बात वो लगातार रिपीट भी करता था। वो रिंग में हमेशा बोलता when I am in the ring I am the king. और इस बात को फॉलो करते करते उसने एक नियम निकाला, क्या? Improve your energy. उससे पूछा गया कि भाई जॉय लुइस, आप इतने बड़े वर्ल्ड चैंपियन बन गए, इतने बड़े गोल्ड मेडलिस्ट बन गए, आपने इतनी फाइट जीती, इस जीत के पीछे कारण क्या है? तो जॉय लुइस ने कहा इसके पीछे कारण है मेरी एनर्जी, और एनर्जी को जनरेट करने के लिए मैं अपना फ्रस्ट्रेशन निकालता था। उस एनर्जी को हासिल करने के लिए ना मेरे माइंड में केवल एक ही पिक्चर चलती थी कि इस समय मेरा अपोनेंट क्या कर रहा होगा। जब मैं प्रैक्टिस करता था तो मैं अपने आप से एक <clears throat> प्रश्न पूछता था कि इस समय मेरा अपोनेंट क्या करता होगा, तो मेरे मन से जवाब आता था कि वो भी प्रैक्टिस करता होगा, तो मैं और ज़्यादा प्रैक्टिस करता था। और जब मैं थक कर चूर हो जाता था, बिल्कुल थक जाता था, बॉडी टूट जाती थी और काम करना बंद कर देती थी, तब मैं अपने आप से फिर यही प्रश्न करता था कि इस समय मेरा अपोनेंट क्या कर रहा होगा, तो मेरा जवाब होता वो भी प्रैक्टिस कर रहा होगा। और वो लगातार प्रैक्टिस करता रहता था। और अंत में प्रैक्टिस करते करते जब वो बेहोश होने वाला होता था, उस समय वो पूछता था कि अब मेरा अपोनेंट क्या कर रहा होगा, क्या मेरा अपोनेंट भी बेहोश होने की कगार पर होगा। So this is the right time for the last punch. और वो उस लास्ट पंच की प्रैक्टिस करता था और उस प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस के फार्मूले ने उसको world champion gold medalist Joy Lewis, a successful brown American बनाया। तो डिपेंड करता है कि आप अपनी एनर्जी को कैसे इंप्रूव करते हैं। कहते हैं कि जब आप जिम जाते हैं ना तो एक ही दिन में आप सब कुछ हासिल नहीं कर सकते। एक ही दिन आप सोचो कि हंड्रेड के जी का हम पुशअप मारेंगे या बेंच प्रेस मारेंगे तो संभव ही नहीं है। आपको क्या करना होगा, धीरे धीरे अपनी कैपेसिटी को बढ़ाना होगा, अपनी एनर्जी को इंप्रूव करना होगा। उसके लिए ज़रूरत क्या है, practice, practice and practice. Consistency से प्रैक्टिस करते रहें, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो, सोशल लाइफ हो, चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे आपकी बिजनेस लाइफ हो। जब आप एक ही काम को लगातार करते रहेंगे ना, उस काम में आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। और काम क्या करना है, hire more people, more qualified people and improve your leadership skills. दो चीज़ों पर आपको काम करना है, hire more people, improve your skill, hire more people, improve your skill of leadership. Fine. तो जॉय लुइस से बात को मैंने सीखा और समझा, और सीखने और समझने के बाद ना मैंने भी अपनी इस लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के बारे में सोचा। कहते हैं ना फ्रेंड, सफलता की ओर जब आप जाते हैं ना तो आप बहुत कुछ चीज़ों को त्याग देते हैं, तब आप सफलता हासिल करते हैं। उस सफलता को हासिल करने के लिए मैंने भी अपने शरीर को दांव पर लगाया, अपनी हेल्थ को दांव पर लगाया। लेकिन एक बार एक लेवल पर आने के बाद आप रियलाइज करते हैं कि यहाँ तक मैं पहुँच तो गया, पर पीछे क्या क्या छूट गया। तो मैंने देखा कि मेरा बॉडी वेट 96 केजी हो गया और मेरी कमर का साइज 46 इंचेस हो गया। आप मेरे प्रीवियस वीडियोस उठा के देखिए, 2015 के, 16 के, 17 के, 18 के, 19 के, आपको लगेगा क्या क्या इंप्रूवमेंट आता जा रहा है। ये बात केवल कहने से नहीं होती, क्योंकि वीकली हम लोग वीडियोस अपलोड करते हैं। जब वीकली वीडियो अपलोड करते हैं तो वीकली रिकॉर्ड करते हैं और हर बार ट्रांसफॉर्मेशन दिखाई देता है, पता चलता है हफ्ते दर हफ्ते क्या परिवर्तन आ रहा है। और मैंने डिसाइड किया कि मुझे अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना है। 11 महीने का समय लगा मुझे अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने का और अपनी एनर्जी को इंप्रूव करने में। और I went up to 67 KG weight with 6 pack abs and I become India's first fat to fit transformed motivational speaker. Motivational speaker तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं पहला भारत का ऐसा मोटिवेशनल स्पीकर बना जिसने अपने आप को फैट टू फिट ट्रांसफॉर्म किया। और आज इसके बाद आज बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स मेरी इस ट्रांसफॉर्मेशन को देखने के बाद कोई हंड्रेड डेज चैलेंज कर रहा है, कोई फिटनेस चैलेंज कर रहा है, कमिंग विद न्यू बॉडी कर रहा है, कमिंग विद न्यू पर्सनैलिटी कर रहा है। हंड्रेड डेज चैलेंज तो बहुत सारे लोग कर रहे हैं। अब हंड्रेड डेज चैलेंज में ये नहीं पता कि हंड्रेड डेज बाद रिजल्ट क्या चाहिए, लेकिन आज दिखा दिया कि hundred days challenge, what you will achieve in hundred days. क्या आपने वो बताया? मैंने बोला था eighteenth April 2018 six pack abs.
ये लक्ष्य था और लक्ष्य में क्या हासिल करना है उसका ट्रैक रिकॉर्ड था। तो यही बात बिजनेस पर लागू होती है। हम अपने बिजनेस में क्या-क्या ट्रैक बनाते हैं, क्या-क्या टारगेट बनाते हैं, उन टारगेट को किस डिजायर्ड डेट तक अचीव करना है, उसका पूरा का पूरा फ्लो चार्ट बनाते हैं, तब हम बिजनेस में वो चीज़ें हासिल कर पाते हैं। बिजनेस की एसओपी डिजाइन करते हैं ताकि हम उस एसओपी के माध्यम से सिस्टमेटिक तरीके से बिजनेस को चला सकें और हमारे बाद भी और हमारे साथ भी और आने वाली नई टीम भी उस बिजनेस को ठीक तरीके से मैनेज कर पाए, इस पर हम काम करते हैं, तभी हम एक्सपेंशन की ओर जा सकते हैं। तो आप लोगों के लिए मैंने कंप्लीट डिजाइन किया हुआ है बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी का कोर्स, जिसको ऑन डिमांड मैं ऑन रिक्वेस्ट उन लोगों को देता हूं जो इंडिविजुअली ये चीज़ें सीखना चाहते हैं। लेकिन ग्राफी बाय अनअकैडमी के साथ टाई अप करने के बाद ये कोर्स, जिसकी फीस हम लोग वन लाख फिफ्टी थाउजेंड चार्ज करते हैं, ये कोर्स सिर्फ एट थाउजेंड रुपी फी में ग्राफी बाय अनअकैडमी आपको ऑफर कर रहा है। और अगर मेरी कंपनी का brand Mettas M E T T A S, आप ये Coupon Code यूज करते हैं तो you will get fifty percent discount and multiple time access of all the training videos, जो कंटेंट जनरली यूट्यूब या ओपन सेमिनार्स में अवेलेबल नहीं है। इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में एक बार ये भी चेक कर लें कि 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22 तक मेरे वीडियोस में कैसे मैंने अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया है। आप चाहें तो मेरा फिटनेस चैनल मेटास फिटनेस को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां मैंने फिटनेस से रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन शेयर की है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।